यहां खड़े होकर मैं भी इस 30 मिनट के भाशन में 10 मिनट प्रधान मंत्री जी की आलोचना कर सकती हूँ 10 मिनट के लिए मैं ये कह सकती हूँ कि कितनी घोशनाएं नकली घोशनाएं की, कितने घोटाले किये, कितने नाटक करते हैं शिवराद जी और मैं 10 मिनट के लिए सिंद्या जी के बारे में भी बोल सकती हूँ कि किस तरह से अचानक उनकी विचार धारा ही पलट गई लेकिन आज मैं यहां आपका ध्यान भटकाने के लिए नहीं आई हूँ मैं आपके मुद्दों पर बात करने आई हूँ और आज जो सबसे बड़ा मुद्दा है आपका मैं जानती हूँ क्या है महंगाई का मुद्दा है सबसे बड़ा मुद्दा आज महंगाई है और मैं सिर्ज सबजी, फल, आटा, गेहू इस सब की मैं महंगाई नहीं कह रही हूँ ये तो है ही जब टमाटर तेर्ट सो रुपे में आप खरीद नहीं सकते तो ये तो है ही लेकिन इस महंगाई से किस तरहे आपकी कमर तोड़ी जा रही है उसकी बात कर रही हूँ मैं उबात कर रही हूँ कि जब घर में इतनी बारिश हो रही है आजकल छट से कुछ पानी गिर रहा है आपको मरमत करवानी है वो मरमत महंगी हो गई है आपको किसी के घर जाना है, कुछ ले जाना है उनके लिए, वो खरीदना मुश्किल हो गया है, आपके बच्चों की फीज भरना मुश्किल हो गया है, इतनी बारिश में जो बच्चे स्कूल पार्शाला तक जा रहे हैं, उनके लिए चाता खरीदना मुश्किल हो गया है, झाल झाल